हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इस वीडियो के अंदर ट्वेंटी सेकेंड मार्च की ग्रे मार्केट के बारे में। काफ़ी आईपीओज है डेफिनेटली जिनके बारे में बात करेंगे। UDAYSHIVAKUMAR IPO का आज थर्ड डे है, तो इसमें भी कितना क्या कुछ हो रहा है सब कुछ हम समझेंगे। ग्रे मार्केट कितनी है, अभी कल एक आईपीओ लिस्ट होने वाला है जिसका नाम है GLOBAL SURFACES, इसके बारे में कुछ बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स बात करें सबसे पहले UDAYSHIVAKUMAR INFRA IPO के बारे में, तो आज इसका थर्ड डे है। काफ़ी बार आईपीओ तीन दिन के ही आते हैं, बट ये आईपीओ दोस्तों बेसिकली चार दिन का है, तो ये मत समझिएगा कि आज इसका आखिरी दिन है, फोर्थ डे भी होने वाला है जो कल आपको देखने को मिलेगा, आज क्योंकि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च है। दस रुपये की दोस्तों इसकी फेस वैल्यू है, थर्टी फाइव रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, फोर ट्वेंटी एट शेयर्स मिलेंगे आपको एक लॉट के अंदर, कुल मिला के छियासठ करोड़ का ये पूरा इशू है। अब बात करें आज के सब्सक्रिप्शन के ऊपर, तो जो शुरुआत के दो दिन थे उसके अंदर डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि फर्स्ट डे के मुकाबले सेकंड डे काफ़ी ट्रेंड चेंज हुआ था। ट्रेंड कैसे चेंज हुआ साफ साफ आप देख सकते हैं कि फर्स्ट डे ये इशू हुआ था सब्सक्राइब कुल मिला के पॉइंट सिक्स टू परसेंट और ये सेकंड डे हो जाता है two point three seven percent. अब अपने आप में दोस्तों ये कह सकते हैं कि किस प्रकार का सब्सक्रिप्शन निकल के आ रहा है वो साफ साफ आपको भी दिख रहा है, मुझे भी दिख रहा है। अब इंपॉर्टेंट क्या है कि देखिए यहाँ से जो इशू है वो डेफिनेटली सब्सक्राइब कितना और होता है आखिरी के दो दिन के अंदर, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट पॉइंट रहने वाला है। बट मान के चलिए सब्सक्रिप्शन जो है वो काफ़ी बढ़िया निकल के आएगा। 2.37 टाइम्स तो यहाँ पे ही हो गया था कल, अभी अभी के अंदर जो सब्सक्रिप्शन निकल के आ रहा है उसके मुताबिक जो इशू है वो 4 टाइम सब्सक्राइब हो गया, नियरली 4 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हो गया है, जिसमें क्यू आई बी के द्वारा दोस्तों 1.27 टाइम पैसा निकल के आया है। कल के मुताबिक अगर आप देखेंगे तो सब्सक्रिप-, सब्सक्रिप्शन आ रहा है। अ, फिर आती है H N I category. H N I category ने कल तक 3.71 टाइम सब्सक्राइब किया था, आज 6.40 टाइम्स तक चला गया। रिटेल कैटेगरी ने कल तक 1.91 टाइम तक सब्सक्राइब किया था, आज 3.36 टाइम हो चुका है और कल के मुताबिक 2.37 टाइम था, अभी 4.06 टाइम हो चुका है। 5 बजे जब आज का फाइनल डेटा निकल के आएगा, जो डेफिनेटली वीडियो आपको पता चलेगा ही, मेरा ये मानना है कि करीबन ये 5 टाइम्स के आसपास या फिर 6 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब आज हो जाना चाहिए मोस्ट लाइकली। लेकिन कल तो बहुत अच्छे पैसे आने की उम्मीद है। उसका एक कारण भी है, देखिए इशू बहुत छोटा है, मतलब अगर कोई भी इशू 66 करोड़ जितना होगा तो डेफिनेटली सब्सक्रिप्शन आपको बड़ा ही दिखेगा, ज़्यादा ही दिखेगा, राइट। तो 4 गुना ये ओवरऑल सब्सक्राइब हो गया है। अब दोस्तों एक और मेन आईपीओ के बारे में बात करते हैं, नाम है उसका GLOBAL SURFACES। अब GLOBAL SURFACES का कल यहाँ पर आईपीओ का लिस्टिंग है, कल आईपीओ लिस्ट होने वाला है मार्केट्स के अंदर, एंड डेफिनेटली बात करेंगे इसकी लिस्टिंग डे स्ट्रैटेजी के ऊपर एक पूरा सेपरेट वीडियो के साथ। डेफिनेटली दोस्तों एक सेपरेट वीडियो आएगा जिसमें हम बात करेंगे कि किस तरह से ये इशू जो है वो कल लिस्ट होने वाला है, तो डेफिनेटली वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। बट ये है कि हाँ, यहाँ पर जिनको भी आया कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत कम चांसेस है कि एक बात आपको बता देता हूँ कि ये नेगेटिव में कोई लिस्ट हो, तो ये आपके लिए अच्छी बात है जिनके पास भी अलॉटमेंट आया है। अब बात करते हैं नेक्स्ट आईपीओ के ऊपर।
अब दोस्तों एक और नया एसएमई इशू कभी भी आ सकता है, नाम है इसका इन्फीनियम फार्माकेम लिमिटेड आईपीओ। अब डेफिनेटली देखिए ये एक नया इशू आ सकता है, अभी तक डेट्स जो है वो फाइनलाइज नहीं की गई है, बट माना यह जा रहा है कि बहुत ही जल्द आपको एक नया एसएमई आईपीओ जो नाम है इसका इन्फीनियम फार्माकेम, उसकी ओपनिंग हो सकती है। अभी फर्दर डिटेल्स का वेट करेंगे, इसलिए ज़्यादा बात नहीं करेंगे इस आईपीओ पे। बाकी कल से एक नया S M E I P O open होने वाला है, नाम है मेड एंड फोर्जिंग्स लिमिटेड। तेईस तारीख से सत्ताईस तारीख के बीच में ये इशू ओपन होगा। कंपनी का काम दोस्तों क्या है, कंपनी का काम है manufacturing and selling of ferrous metal products, इस प्रकार का काम है। कंपनी के पास थ्री मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं और ये सारे लोकेटेड है गाजियाबाद उत्तर प्रदेश के अंदर। कंपनी की अगर बात करते हैं इशू के बारे में तो दोस्तों कल से ये इशू ओपन होगा, सत्ताईस मार्च तक ये ओपन रहेगा। सिक्सटी थ्री रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड जो है वो कंपनी द्वारा तय किया गया है। Twenty three point eight four crore का शेयर है, एक लॉट में आपको दो हज़ार शेयर्स मिलेंगे। पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, लिस्टिंग होगी इसकी सिर्फ B S E S M E पे। अगर कंपनी के फाइनेंशियल्स पे बात करते हैं तो कंपनी के फाइनेंशियल्स कुछ इस प्रकार से हैं कि कंपनी का जो रेवेन्यू था वो काफ़ी बढ़िया था, दो सौ चार करोड़ का था इकतीस मार्च दो हज़ार बीस के अंदर। और मुनाफा था करीबन कंपनी का आ, हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा तो नहीं बट ठीक है, एक करोड़ पैंसठ लाख का। अगले साल दोस्तों कंपनी का मुनाफा जो है वो यहाँ पर बढ़ता हुआ, क्योंकि देखिए जो फिगर है वो सारे लाख के अंदर है तो मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। अगले साल दोस्तों कंपनी जो है उसने करीबन 199 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जरूर पोस्ट किया, लेकिन मुनाफा जो है वो बहुत ज़्यादा उस समय के बाद भी निकल के नहीं आ पाया क्योंकि 1.68 लाख का था। फिर दोस्तों वन करोड़ सिक्सटी एट लाख का। फिर अगले साल दोस्तों कंपनी ने 210 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू पोस्ट किया, मुनाफा था दो करोड़ तेरह लाख का। अभी दोस्तों कंपनी ने अपना रेवेन्यू पोस्ट किया है करीबन 163 करोड़ का, लेकिन जो कंपनी का मुनाफा निकल के आया वो आठ करोड़ का निकल के आया। तो नंबर्स ठीक है बहुत ज़्यादा मिसमैच कर जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हैं कि कंपनी 210 करोड़ का रेवेन्यू लाने के बावजूद भी कितना दो करोड़ के आसपास का मुनाफा लेके आ रही थी। अब कंपनी ने दोस्तों 163 करोड़ का रेवेन्यू पोस्ट किया और मुनाफा कंपनी का आठ करोड़ आ गया। तो कह सकते हैं कि यहाँ कंपनी के मार्जिन्स के अंदर बेहद सुधार आ रहा है, बिकॉज 163 करोड़ के रेवेन्यू पे कंपनी आठ करोड़ का मुनाफा कर रही है, जो पहले 210 करोड़ के रेवेन्यू पे भी नहीं कर पाई थी। ये जो है कंपनी के तीन क्वार्टर्स के नंबर्स जो है वो कंपनी ने रिलीज़ कर दिए क्यू थ्री तक के। क्यू फोर के नंबर्स का आपको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कल से ओपन होने वाला है। अब ग्रे मार्केट की बात करते तो देखिए ना तो इन्फीनियम फार्मा कैम्प की ग्रे मार्केट स्टार्ट हुई है, ना मेड इन फोर्जिंग्स की। तो डेफिनेटली इंटरेस्टिंग बात है। हो सकता है कि देखिए इशू को लेकर मार्केट में इतना ज़्यादा कुछ रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आ रहा हो, इसलिए मेड इन फोर्जिंग्स की ग्रे मार्केट में अभी तक कोई भी चेंज नहीं आया, क्योंकि कल से ही ओपन होने वाला है। तो ठीक है, अगर अगले आईपीओ की बात करें तो वो है उदय शिवा कुमार। अब देखिए अपने आप में इंटरेस्टिंग है कि इसकी ग्रे मार्केट बारह तेरह ग्यारह दस आस इसके आसपास ही ज़्यादा घूम रही है। तो ग्रे मार्केट में बहुत ज़्यादा कोई फ्लक्चुएशंस नहीं है, ऑलमोस्ट तीस परसेंट के ऊपर मेंटेन करने की पूरी कोशिश दिख रही है। और अपने आप में कह सकते हैं अच्छी बात यही कि मार्केट्स थोड़ा सा संभलने की कोशिश कर रहे हैं। मार्केट्स अगर देखिए लगातार नीचे आएंगे ना तो डेफिनेटली मूड माहौल ख़राब होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट UDAYSHIVAKUMAR INFRA के अंदर कितना रिस्पॉन्स निकल के आता है वो भी अपना आप में एक फैक्टर रहेगा, because कितना पैसा Q I B, H N I और रिटेल पोर्शन लगा रहा है वो डेफिनेटली मैटर करता है, because issue बहुत छोटा है। और जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि क्योंकि ये टी कैटेगरी का ये आईपीओ है तो सिर्फ पाँच परसेंट की सर्किट लिमिट है, तो यहाँ पर एक तरफ में डायरेक्शन ले जाना बहुत बड़ी बात नहीं होती है लिस्टिंग के दिनों के आसपास। सिक्स थाउजेंड के सब्जेक्ट टू रेट्स पे अभी स्टॉक जो है वो मेंटेन है। देव लैबटेक वेंचर्स कल ही इशू बंद हुआ था, ग्यारह रुपये दोस्तों इसकी करंट ग्रे मार्केट है, इक्कीस परसेंट के आसपास की ग्रे मार्केट नजर आ रही है, फोर्टीन थाउजेंड का सब्जेक्ट टू रेट्स है विच इज़ क्वाइट गुड. ये बात ध्यान रखिएगा, इसकी लिस्टिंग जो है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को होने वाली है। कमांड पॉलीमर्स ग्रे मार्केट में लगातार गिरावट दिख रही है, अब पाँच रुपये डिस्काउंट के आसपास आ चुका है, seventeen point eight six percent का मुना-, यहाँ पर नुकसान हो सकता है, मुनाफा तो नहीं लेकिन नुकसान ज़रूर हो सकता है, ये दोस्तों ग्रे मार्केट दिखा रहा है। अ, इसकी लिस्टिंग दोस्तों ट्वेंटी नाइन मार्च को ही होने वाली है। अगला आता है निर्मन एग्री जेनेटिक्स। अब देखिए दो रुपये डिस्काउंट में इसकी ग्रे मार्केट चल रही है, दो परसेंट के आसपास का नेगेटिव आपको यहाँ पर डिस्काउंट में ओपन होने का चांसेस नज़र आ सकता है, बट ये है कि ग्रे मार्केट थोड़ी सी सुधरी है। अब इसकी जो लिस्टिंग है दोस्तों वो अट्ठाईस मार्च को होने वाली है। ब्राइट आउटडोर मीडिया, ये एक और ऐसे में इशू जिसका डिस्काउंट में ऊपर होने के चांसेस नज़र आ रहा है। ग्यारह सौ ज़रूर सब्जेक्ट टू रेट दिख रही है, तो हो सकता है कि यहाँ पर आपको लिस्टिंग में कुछ ज़्यादा ऊपर नीचे ना होता हुआ नजर आए, बट ठीक है यहाँ पर दिक्कत नज़र आ रही है। इसकी लिस्टिंग सत्ताईस मार्च को होने वाली है। QUALITY FOILS पचपन परसेंट ग्रे मार्केट पहुंच गई है, कल फोर्टी एट परसेंट के आसपास थी, थर्टी थ्री रुपीज़ हो चुकी है, यानी ग्रे मार्केट में एक अच्छी खासी बढ़त हम कह सकते हैं कि आ चुकी है QUALITY FOILS के अंदर। थर्टी थाउजेंड के सब्जेक्ट टू रेट्स है, मुनाफा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। लिस्टिंग जो है वो चौबीस मार्च को होने वाली है, तो ज़्यादा दूर नहीं है इसकी लिस्टिंग। लेबल क्राफ्ट टेक्नोलॉजीज अट्ठारह परसेंट की, अ, ग्रे मार्केट चल रही है, दस रुपये के आसपास, बीस आके सब्जेक्ट रेट्स का, बा-, अ, कह सकते हैं काफ़ी बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आ रही है। इसकी लिस्टिंग दोस्तों तेईस मार्च को यानी कल होने वाली है। GLOBAL SURFACES का लिस्टिंग बारह रुपये की ग्रे मार्केट है, साढ़े आठ परसेंट के आसपास का भी मुनाफा मिल सकता है, बट ठीक है मार्केट पे भी डिपेंडेंट करता है कि मार्केट किस तरह से चलता है, तो हो सकता है कि आज से आपको बारह तेरह परसेंट तक भी जाता हुआ नजर आ जाए। सुदर्शन फार्मा इंडस्ट्रीज पाँच रुपये की ग्रे मार्केट है, छः सात परसेंट के आसपास का ग्रे मार्केट नज़र आ रहा है, कुछ खास इंटरेस्ट, अ, दिखता नहीं था, बट अच्छी बात क्या थी, मतलब गंदी कह सकते हैं अच्छी बात तो नहीं, ख़राब बात ये हो गई कि आज इसकी लिस्टिंग हुई और डेफिनेटली लिस्टिंग जो है वो ख़राब हो गई, सेवेंटी थ्री के सेवेंटी थ्री पे हो गई। तो ग्रे मार्केट के हिसाब से आप कह सकते हैं कि यहाँ पर जो लिस्टिंग है वो नीचे हो गई, तो ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट था। तो इस वीडियो में इतना ही था, हमने बात की सारे आईपीओ के ऊपर। होपफुली वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना। Thank you friends for watching this video.